हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है एक नए टॉपिक के साथ। और दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है shuttering material कैलकुलेशन। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये being a site engineer, being a building engineer, ये आप सब लोगों को आना चाहिए। तो दोस्तों आज इस टॉपिक में हम आपको बताएंगे कि मेरे पास एक स्लैब है जो कि 20 मीटर बाय 10 मीटर मैंने कंसिडर की हुई है। उसके लिए मैं आपको कैलकुलेशन निकाल के बताऊंगा कि हमारे इसमें क्या क्या shuttering material लगते हैं और क्या क्या कितनी कितनी क्वांटिटी निकलती है, उसकी कोफिशिएंट क्या कैसे कैसे होती है, उसकी कैलकुलेशन क्या होती है एग्जैक्टली। तो दोस्तों ये हमारा वीडियो थोड़ा लंबा रहेगा क्योंकि इसमें हम आपको एक एक चीज़ बताएंगे। जैसे कि मैं जैसे आप ये सामने देख पा रहे हैं, ये हमारी समरी शीट है। तो इसमें हमें plywood निकालेंगे, हम इसमें वुडन Batten निकालेंगे, vertical M S props, wooden batten तीन चार दस, ये मेरे तीन, ये वाले जो हैं वो मेरे दो इंटू तीन इंटू आठ फीट वाले हैं, ठीक है। इसमें Nails निकालेंगे, बाइंडिंग वायर निकालेंगे और Shuttering oil निकालेंगे, ठीक है। दोस्तों आप ये वीडियो स्टार्टिंग से एंड तक पूरा देखिएगा क्योंकि इसमें काफ़ी ऐसा कंटेंट है जो आप मिस कर देंगे तो आपके लिए काफ़ी लॉस होगा उसका, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले हम एक स्टडी करते हैं कि आ, मेरा जो एक मैंने स्लैब पकड़ी हुई है, इसमें ये मेरी कुछ बीम्स हैं जो आप देख पा रहे हैं और ये मेरे कॉलम खड़े हुए हैं ब्लैक कलर में जो हैं, ये जो हैं ये बीम टू बीम जा रहे हैं, जैसे ये बीम थ्रू आउट आ रही है ऐसे, इस तरीके से मेरा एक ये सेक्शन है, ठीक है। एंड इसके बाद मैं बात करता हूँ आपसे कि इस इसमें हमें सबसे पहले क्या निकालना है, plywood, ठीक है दोस्तों। तो शुरुआत करते हैं अपने इसकी। तो आप ये देख लीजिए एक बार कि हमारा ये प्लान क्या है। तो हम शुरुआत करते हैं अपने shuttering material की। तो दोस्तों जैसे कि जो मेरी स्लैब है वो जो टोटल एरिया है उसका वो 20 मीटर बाय 10 मीटर है, ठीक है। तो 10, अब मैंने इसका टोटल फ्लैट, सबसे पहले मैंने इसका फ्लैट स्लैब एरिया निकाला है, ठीक है। स्लैब का फ्लैट एरिया वो क्या होगा 20 इंटू दस, क्योंकि 10 बाय 20 मीटर का है वो, तो ये मेरा आ गया 200 स्क्वायर मीटर निकल के, ठीक है, 200 स्क्वायर मीटर निकल के। अब देखिए, अब जब ये ये जो मेरा ये मेरा स्लैब का फ्लैट एरिया निकल गया है, तो इसमें जो बीम बॉटम है, क्योंकि बीम बॉटम स्लैब के फ्लैट एरिया में इंक्लूड होंगे, तो वो तो मेरे इंक्लूड हैं इस एरिया में। जो बीम की साइड्स हैं दोस्तों वो हमारी इंक्लूड नहीं है इसमें। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये जो हम शटरिंग कर रहे हैं, हमने कंसिडर ये किया हुआ है कि हम ये प्लाई की शटरिंग कर रहे हैं, हमने इसमें एमएस प्लेट्स को यूज नहीं किया है, ठीक है। एमएस प्लेट्स को कैसे यूज करना है इसके लिए मैं स्पेशली एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, वो उसकी कैलकुलेशन भी अलग से होती है। हम यहाँ कंसिडर कर रहे हैं कि हम यहाँ शटरिंग प्लाई यूज कर रहे हैं, क्योंकि आजकल कंपनीज में ज़्यादातर वो शटरिंग प्लाईज पर ही जा, जाना शुरू कर दिया है कंपनीज ने, तो अच्छी फिनिशिंग के लिए इसीलिए हमने कंसिडर किया है कि हम शटरिंग प्लाई यूज कर रहे हैं। तो दोस्तों अब हम इसमें बीम की साइड्स पर आएंगे, क्योंकि ये जो है हमारा फ्लैट स्लैब, फ्लैट स्लैब के अंदर बीम बॉटम इंक्लूड है। अब मैं बात कर रहा हूँ साइड्स की। तो दोस्तों जो मेरा फ्लैट स्लैब फ्लैट एरिया होता है उसका 25 से 30 परसेंट एक्स्ट्रा जो होता है वो बीम साइड्स होता है, ठीक है। ये 25 टू 30 परसेंट होता है। तो हमने 30 परसेंट कर लिया, तो हमने add 30 percent for beam side, ठीक है। तो हमने 30 परसेंट इसके लिए ऐड कर लिया, तो वो वो आया हमारा 200 प्लस 30 परसेंट, तो 200 30 परसेंट सिक्सटी स्क्वायर मीटर होगा, तो ये 260 स्क्वायर मीटर निकल कर आ गया, ठीक है। इसके बाद हम निकालते हैं नंबर ऑफ प्लाईज। अब मेरा एरिया मेरे पास है, अब मुझे निकालना है नंबर ऑफ प्लाईज। तो सबसे पहले प्लाई साइज के बारे में चलते हैं। मैंने मैंने आपको पहले भी अपने वीडियोस में काफी बताया है कि जो हमारी शटरिंग प्लाई होती है उसका 1220 बाई 2440 का साइज होता है। अगर मैंने इन दोनों को इंटू किया तो मेरा 2.97 स्क्वायर मीटर निकल के आता है, जिसको भी मैंने 3 कंसिडर किया हुआ है अपनी कैलकुलेशन ईजी रखने के लिए, ठीक है। तो अब हम आते हैं total number of plywood. Number of plywoods के लिए हमें क्या करना है, ये जो 260 निकला है मेरा, इसको मैंने जो मेरे प्लाई का एरिया निकला है उससे डिवाइड कर दिया है, ठीक है। अगर मैं इसको वन मानता हूं और इसको टू मानता हूं तो मैंने वन डिवाइड बाय टू किया है, दो सौ साठ डिवाइड बाय तीन which is equal to eighty six point six, इसको हम 87 बोल सकते हैं, ठीक है। इसमें दोस्तों जो प्लाई होती है हमारी शटरिंग प्लाई होती है, उसमें हमने आठ से दस परसेंट वेस्टेज भी होता है हमारा। तो कंसिडरिंग दस परसेंट वेस्टेज हमने एट्टी सेवन को वन वन पॉइंट वन से इंटू कर दिया है, मतलब दस परसेंट हमने वेस्टेज जोड़ ली इसमें। तो ये मेरा आता है 95.7 which is equal to 96। तो दोस्तों यहाँ जो हम यहाँ plywood निकाल रहे थे तो ये मेरा 96 नंबर्स आ गया प्लाई का, ठीक है। अब हम निकालते हैं Batten. तो Batten दोस्तों जो हम कंस्ट्रक्शन में Batten यूज करते हैं वो हम पाइन वुड की यूज करते हैं, ठीक है। ये पाइन वुड के Batten हमारे सस्ते भी पड़ते हैं और थोड़े इजीली अवेलेबल भी हो जाते हैं, इसलिए हम यूज करते हैं। तो जो हम Batten, इसको रिब भी बोलते हैं हम कहीं कहीं, तो जो हमने जो हम कंस्ट्रक्शन में यूज करते हैं वो हमारा दो इंच बाय तीन इंच बाय आठ फीट या फिर दो इंच बाय तीन इंच बाय दस फीट, ये दो साइजेस में अवेलेबल होता है, ठीक है। पचास एम एम बाय पचहत्तर एम बाय चौबीस सौ और पचास एम एम बाय पचहत्तर बाय तीन मीटर, ठीक है। तो हमारी जो प्लाई है वो आठ फीट की होती है, तो हमने यहाँ भी आठ फीट ही कंसिडर करते हैं, ठीक है, कर लेते हैं। तो इसमें और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जो हमारा एक प्लाई में मेरे सेवन नंबर ऑफ पैटर्न्स लगते हैं, रिब्स लगती हैं, तीन दो तीन आठ की, मैं आठ का कंसिडर कर रहा हूं, तो दो तीन आठ की मेरी सेवन नंबर ऑफ रिब लगती हैं। तो मैंने क्या किया है, 96 को सेवन से इंटू कर दिया है, ठीक है। तो मेरा छह सौ बहत्तर नंबर्स निकल कर आ गया कि मेरे छह सौ बहत्तर नंबर ऑफ मेरे Batten लगेंगे दो बाय तीन के, ठीक है, दो बाई तीन बाय आठ के, तो छह सौ बहत्तर निकल कर गया। लेकिन दोस्तों जो हमारे जो Batten आते हैं वो हमारे सीएफटी में आते हैं, वो नंबर्स में नहीं आते हैं। तो हम इसको पहले सीएफटी में कन्वर्ट करेंगे। सीएफटी में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे कि जो मेरा Batten का साइज है, देखिए पचास है पॉइंट जीरो फाइव इंटू पचहत्तर point zero seven five into छह सौ बहत्तर ये नंबर और इंटू टू पॉइंट फोर ये मेरी एट फीट जो इसको मैंने मीटर्स में कन्वर्ट किया है। तो दोस्तों मेरा ये six point zero four eight cubic metre निकल कर आ गया।
ठीक है, अब एक क्यूबिक फीट, एक क्यूबिक मीटर इक्वल्स टू पैंतीस पॉइंट इकतीस सी एफ टी होता है। यह मैंने अपने पुराने वीडियोस में आपको बताया है। ठीक है, तो 6.048 को मैंने पैंतीस पॉइंट थ्री वन से इंटू कर दिया तो मेरा दो सौ तेरह पॉइंट फाइव फाइव सी एफ टी निकल कर आया। दोस्तों मैंने यहाँ पर इसमें वेस्टेज इंक्लूड नहीं की है क्योंकि मैं वेस्टेज ऑलरेडी प्लाई में इंक्लूड कर चुका हूँ, तो अगर मैं यहाँ भी करूंगा वो डबलिंग हो जाएगी, इसीलिए मैंने नहीं किया है उसको। ठीक है, तो इसका मतलब मेरे पास मेरे पास एक क्वांटिटी और निकल कर आ गई। मेरे दो बाई तीन बाई आठ के जो Batten है वो मेरे दो सौ तेरह पॉइंट फाइव फाइव सी एफ टी निकल कर आ गया। ठीक है, अब हम निकालते हैं वर्टिकल एम एस Props. तो जो वर्टिकल एम एस Props निकालेंगे हम, जो मेरे एम एस Props होंगे वो मेरे लगेंगे, देखिए वो मेरे लगेंगे बीम्स पर। ठीक है, तो जैसे ये मेरी बीम आप देख पा रहे हैं सामने, ये मेरी बीम है और इसमें जो Props लगते हैं वो हमारे 600 सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग पर लगते हैं। मतलब मेरा एक प्रॉप ये लगा है, एक ये लगा है, ये लगा है, ये लगा है, ये लगा है, इन दोनों का जो डिफरेंस होगा वो 600 होगा, 600 सेंटर टू सेंटर पर लगेगा। ठीक है, तो हम शुरुआत करते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि हमारा हमें Props निकालना है, तो Props लगे हमारा बीम बॉटम पर, मैंने मेंशन किया हुआ है। उसके बाद beam bottom is 15% of flat area. दोस्तों ये मेरा थंब रूल है कि जो मेरी बीम बॉटम्स होते हैं वो 15% होते हैं जो मेरे स्लैब का फ्लैट एरिया है, जो मेरा 200 था, बाकी 20 इंटू टेन इक्वल्स टू दो सौ स्क्वायर मीटर, तो ये मेरा 15% होगा फ्लैट एरिया का। तो 200 का 15% दोस्तों मेरा आ गया 30 स्क्वायर मीटर। ठीक है, लेकिन इसके बाद जो हमारी बीम बॉटम होता है वो हमारा 230, 300, 350 कुछ भी हो सकता है एज पर डिजाइन। इसमें ये डिजाइन पार्ट है, तो हम कंसिडर कर लेते हैं रेजिडेंशियल के लिए कोई प्रोजेक्ट के लिए कि हमारी जो बीम की, जो मेरा बीम बॉटम की साइज है वो 230 mm का है। ठीक है, मैक्स नॉर्मली रेजिडेंशियल से 230 mm का ही होता है। तो 230 को मैंने क्या किया, मैंने 30 को 0.23 से डिवाइड कर दिया, तो मेरा ये रनिंग मीटर में निकल के आ गया। ठीक है, क्योंकि ये स्क्वायर मीटर है, ये इसको मैंने एम मीटर से और डिवाइड कर दिया तो ये मेरा 130 रनिंग मीटर निकल कर आ गया। अब 130 रनिंग मीटर निकल कर आ गया, ये मेरे टोटल उसका निकला है। अब देखिए, ये मैंने जैसे बताया था आपको 600 सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग पर है, तो मैंने इसको 0.6 से डिवाइड कर दिया। ठीक है, जब मैंने 0.6 से डिवाइड कर दिया इसको, तो मेरा 216 number of vertical MS props निकल कर आ गए। ठीक है, तो मेरे उस पर्टिकुलर काम को करने के लिए मेरे 216 नंबर ऑफ Props यूज होंगे जो सिर्फ बीम बॉटम में जा रहे हैं। ठीक है, इसके बाद दोस्तों ये जो मेरी स्लैब है, पूरी थ्रू आउट जो स्लैब है, ये भी तो है इसमें इंक्लूडेड। ठीक है, ये मेरे Props तो सारे निकल गए, लेकिन मेरी ये भी तो सारे अभी आएंगे, और ये जो मेरा है इसके लिए भी मुझे निकालना पड़ेगा मेरे Props. तो देखिए जो मेरा और जो हमारे Props होंगे वो आ, मेरे फ्लैट एरिया पे लगेंगे, मेरी साइड बीम से तो कोई प्रॉप लगेगा नहीं, तो हम उस एरिया कंसिडर नहीं करेंगे। तो जैसे कि 15% जो था वो मेरा माइनस हो गया, मतलब दो सौ तीस थर्टी स्क्वायर मीटर के लिए हम निकाल चुके हैं। अब मेरा बचता है 170, मतलब 200 माइनस तीस, 200 मेरा टोटल फ्लैट एरिया था माइनस तीस, तो मेरा 170 स्क्वायर मीटर क्वांटिटी मेरी बची है, जिसके लिए मुझे 170 क्वांटिटी मेरी इसकी बची है, जो ये जो गाले हैं इनकी बात कर रहा हूं मैं, इसकी मेरी क्वांटिटी बची है जो मुझे निकालनी है। ठीक है, तो अब मैं निकालता हूं। अब लेकिन इसमें एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूं, इसमें जो मेरे Batten लगते हैं वो तीन बाय चार के लगते हैं नॉर्मली, जो साइड्स पर लगते हैं वो तीन इंच बाय चार इंच बाय आठ फीट या दस फीट जो भी है, हमने वो भी आठ फीट पकड़े थे, हम इसको आठ फीट पकड़ते हैं। और इसमें जो लगाने का प्रोसीजर होता है वो सेंटर टू सेंटर 900 की स्पेसिंग पे होता है दोस्तों। उस, ये हमारा बीम बॉटम के लिए 600 की सेंटर टू सेंटर पे होता है, बट स्लैब के केस में ये 900 सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग पे होता है। तो इसमें मुझे क्या करना है, अब देखिए स्लैब बॉटम मेरा 900 की सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग पर है, तो इसका मेरा एरिया निकला 900 की सेंटर टू सेंटर, और ये देखिए स्क्वायर शेप में निकलेगा। ये ऐसे जैसे आप देख पा रहे हैं सामने, ये मेरा कुछ ऐसे मेरे Props लगे हुए हैं। ठीक है, तो अब ऐसे Props लगे हुए हैं तो इसमें ये ये मेरा निकल जाएगा। तो इसका एरिया निकलेगा point eight one square metre. अब 170 को मैंने पॉइंट एट वन से डिवाइड कर दिया ये एरिया से, तो मेरा 209.8 मतलब 210 नंबर ऑफ मेरे Props निकल कर आते हैं। तो 210 तो दोस्तों ये हो गए मेरे Props, ठीक है, और 216 ये हो गए, तो मतलब 210 प्लस 216 ये मेरा 426 निकल के आते हैं। तो मेरे वर्टिकल जो Props निकल के आते हैं वो 426 नोज निकल के आते हैं। ठीक है, अब मुझे निकालने हैं Batten, क्योंकि इसमें जैसे मैंने बताया था आपको मेरे तीन बाय चार बाय आठ फीट का Batten लगा हुआ है। अब Batten की वो भी 900 to centre to centre spacing पे लगा हुआ है। इसके लिए मुझे क्या करना है, जो और जो मेरा Batten है वो थ्रू आउट लगा हुआ, वो बीम के नीचे भी है, स्लैब के नीचे भी है और फ्लैट एरिया के नीचे भी है। तो 200 डिवाइड बाय पॉइंट नाइन जीरो जो 900 मेरी सेंटर टू सेंटर है, तो, तो मेरा यहाँ से 222 नंबर ऑफ मेरे तीन चार आठ के Batten निकल कर आते हैं। अगेन ये Batten भी हमारे नंबर्स में नहीं आते, सीएफटी में आते हैं। तो मैंने क्या किया है, देखिए पॉइंट ये मेरा तीन मतलब पचहत्तर एम एम बाय सौ एम एम, तो मेरा point zero seven five into point one दो सौ चौबीस, दो सौ दो सौ बाईस ये, और टू पॉइंट फोर मेरी आठ फीट है, आठ फीट को मैं काउंट करूँगा चौबीस सौ होता है, तो चौबीस सौ ये आ जाएगी इंटू इकतीस पॉइंट पैंतीस पॉइंट तीन एक, जैसे कि मैंने आपको बताया था one cubic metre equals to thirty one point three one. तो इससे मेरा one forty one point zero nine C F T मेरा निकल कर आता है तीन चार आठ के तीन चार तीन चार आठ के Batten. ठीक है, तो जैसे कि ये है, ये दोस्तों ये तीन चार आठ के Batten हैं, तो ये मेरा निकल के आया है 141.09। तो ये हो गया मेरा 141.09 CFT। ठीक है जी। अब हम आते हैं इसके Nails, बाइंडिंग वायर और शटर। तो दोस्तों अब हम निकालते हैं Nails. जो हमारे शटरिंग में Nails यूज होते हैं वो दो इंच, तीन इंच और चार इंच के यूज होते हैं। दोस्तों इसमें सबसे जो मेन थंब रूल, थंब रूल जो आपने याद रखना है वो ये कि मेरे एक शटरिंग Plywood में point three K G to point four K G के आसपास नेल लगते हैं। ठीक है, तो मेरा नंबर ऑफ प्लाइज था 96, जैसा कि आप देखें 96। इसके बाद देखिए मैंने इन दोनों का एवरेज लिया 0.35, ठीक है, तो मेरा मैंने पॉइंट थ्री से इंटू किया तो मेरे 33.6 KG, that is 34 KG nails use हुए। ठीक है, तो मेरे Nails निकल कर आ गया 34 केजी। इसके बाद मैं आता हूं बाइंडिंग वायर पर। दोस्तों बाइंडिंग वायर का भी एक थंब रूल होता है कि बाइंडिंग वायर हमारा point zero three K G per square metre of flat area पर लगता है। तो 200 मेरा पर स्क्वायर फीट एरिया था, यहाँ पॉइंट जीरो थ्री, तो ये मेरा सिक्स के जी आ गया। तो सिक्स के जी के हिसाब से मेरा ये जो है देखिए यहाँ पर मेरा सिक्स के जी आ गया। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं Shuttering oil की। तो Shuttering oil जो होता है, मैं इसको पेंट से निकालता हूं और मेरा प्लाई यूज हो रही है तो मेरा Shuttering oil कंजप्शन थोड़ी ज़्यादा हो जाती है, मतलब जो वो ज़्यादा एफिशिएंटली थोड़ा हमारा सरफेस एरिया बढ़ जाता है। तो एक लीटर में मेरा 12 से 15 स्क्वायर मीटर को कवर करता है। ठीक है, तो मैंने 12 को पकड़ा तो 260 मेरा टोटल एरिया था, क्योंकि मैं साइड्स पर भी लगाऊंगा और फ्लैट एरिया पर भी लगाऊंगा। तो ये मेरा यहाँ पर टोटल 260 था। तो देखिए 260 को मैंने 12 से डिवाइड किया तो मेरा 21.6 which is equivalent to 22 litre हम कह सकते हैं। तो मेरा जो Shuttering oil यूज हुआ वो 22 KG, 22 litre, sorry shuttering oil है तो लीटर्स में आएगा, ये 22 लीटर्स यूज हुआ मेरा। ठीक है दोस्तों, इसके बाद मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और थंब रूल बताता हूँ कि ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होते हैं हमारे, और मैं अपनी वीडियो के एंड में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ दोस्तों। तो आप इस वीडियो को हमेशा एंड, मेरा हर वीडियो पूरा एंड तक देखें। तो हम कंसिडर करते हैं मल्टी स्टोरी बिल्डिंग। तो इसकी स्लैब थिकनेस है मेरी डेढ़ सौ एम एम, ड्राइंग डाइनिंग में एक सौ पचहत्तर बी एम एम होती है हमारी, और बैल्कनी में एक सौ पचहत्तर एम एम होती है, यहाँ डेढ़ सौ भी हो सकती है। तो ये आपको मतलब ये मैं बड़ी बेसिक चीज़ चीज़ें बता रहा हूँ, ये ऊपर नीचे भी हो सकता है, लेकिन नॉर्मली हमेशा यही कंसिडर होते हैं। ठीक है, तो आरएमसी कोफिशिएंट बताता हूँ मैं दोस्तों। आरएमसी जो कोफिशिएंट होता है मेरा वो होता है point zero one six nine which is equals to point zero one seven. मैं, मैं इसको, इसको ऐसे लिख दे रहा हूँ पर स्क्वायर फीट। मतलब अगर मेरा 200 स्क्वायर फीट, 200 स्क्वायर मीटर का फ्लैट एरिया है, ठीक है, और मैं अगर उसको पॉइंट जीरो वन सेवन से इंटू कर देता हूं, इंटू टेन पॉइंट सेवन सिक्स में इसको स्क्वायर इसको मैंने स्क्वायर मीटर में कन्वर्ट किया है, ठीक है। तो अगर मैं इसको कन्वर्ट कर देता हूं तो मेरा छत्तीस point five eight four cubic metre निकल के आता है। और मतलब मेरा 200 स्क्वायर मीटर का जो अगर मेरा फ्लैट एरिया है स्लैब का, तो उसमें मेरे छत्तीस point five eight four cubic metre RMC लगेगी अप्रॉक्स। इसमें प्लस माइनस पाँच दस परसेंट का वेरिएशन हो सकता है, पाँच सात परसेंट का, इससे ज़्यादा वेरिएशन नहीं आएगा। दोस्तों हमारे रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट्स में जो स्टील होता है, रिइंफोर्समेंट होता है हमारा, वो चार से पाँच के जी पर स्क्वायर फीट होता है। ये एक इंटरव्यू क्वेश्चन है, ये आप याद रखिएगा, आपके काफ़ी यूज काम में आता रहेगा हमेशा ये, ठीक है। <coughs> और इसके बाद ये जो है मेरा शटरिंग कॉफिशिएंट जो होता है, शटरिंग कॉफिशिएंट होता है मेरा पॉइंट। अब मैं आपको शटरिंग का और आरएमसी का लिंक बता रहा हूं, ठीक है, कि अगर मेरे पास सिर्फ शटरिंग है तो मैं आरएमसी कैसे निकालूं और आरएमसी तो शटरिंग कैसे निकालूं। तो शटरिंग कॉफिशिएंट जो होता है वो, वो मेरा होता है seven point five square metre per cubic metre. मतलब जैसे कि मेरा छत्तीस पॉइंट फाइव एट फोर निकला क्यूबिक मीटर, तो मैं छत्तीस पॉइंट फाइव एट फोर को मैं साढ़े सात से इंटू कर दूंगा, तो जितना मेरा निकल के आएगा वो मेरा शटरिंग एरिया होता है, ठीक है। देखिए टू सेवेंटी फोर निकल के आता है, और अर्लियर जो हमारा था वो दो सौ साठ था, ठीक है। तो जो अर्लियर निकला था हमारा वो था ये दो सौ साठ। तो अगर आप मैं परसेंटेज की बात करूं तो दो सौ पचहत्तर माइनस दो सौ साठ, ये मेरा आएगा चौदह डिवाइड बाय एक, फोर्टीन डिवाइड बाय दो सौ साठ। देखिए दोस्तों यहां से पांच परसेंट का वेरिएशन आ रहा है, ठीक है। तो ये, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट थंब रूल्स हैं, ये आप याद रखिएगा, काफी यूजफुल, काफी काम में आएगा आपके ये कि एग्जैक्टली क्या होता है ये। और इससे आप डायरेक्टली आरएमसी जितनी अगर मुझे पता है तो मैं शटरिंग निकाल सकता हूँ, शटरिंग मुझे पता है तो मैं आरएमसी निकाल सकता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो आज हमने पढ़ा अपनी शटरिंग की कैलकुलेशंस के बारे में और क्या-क्या फंडे होते हैं इसे निकालने के लिए, कैसे निकालते हैं। I hope इस वीडियो को देख के आपको ये सारी चीजें तो क्लियर हो ही गई होंगी कि शटरिंग की क्वांटिटी कैसे निकालते हैं। तो दोस्तों अगर, अगर अभी भी आपको कुछ कंफ्यूजन है तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में जाके मुझसे पूछ सकते हैं, और ये वीडियो आपको कैसा लगा ये आप मुझे डेफिनेटली बताइएगा। अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होते हैं तो आप मुझे डेफिनेटली वहाँ कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ये अच्छा था या फिर इसमें कुछ और स्कोप ऑफ इम्प्रूवमेंट है कि नहीं है। दूसरा दोस्तों, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और अपने सभी दोस्तों को इस चैनल के बारे में बताएं जिससे वो भी इसका एडवांटेज उठा सके। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and all the best.